जब भाजपा शोषण करती थी तो आप भाजपा को छोड़ करके आ गए थे। अब क्या कारण है, कौन सा आपको बैग मिल गया कि भाजपा का फिर गुण गाने लगे?
और हमारे साथ एक मौजूद शख्स है जो धरती पुत्र मुलायम सिंह यादव के बहुत ही फैन हैं और Kanhaiya Nishad जी हैं। इनसे हम बात करेंगे कि क्या लग रहा है, आप पूरे साइकिल में झंडा टांग करके लेकर निकल पड़े हैं कि हम सुधाकर सिंह को जिताएंगे, क्या लग रहा है सुधाकर सिंह जीत पाएंगे?
और वो हमेशा समाजवादी पार्टी के पक्ष में खड़े हुए हैं और कहीं भी जुल्म और अत्याचार होता है तो हमेशा तत्पर रहते हैं लोगों के लिए, दिन और रात चौबीसों घंटा वो सेवा देते हैं। और जिनसे भाजपा प्रत्याशी बनाई है, जिनको यहाँ सभी लोगों ने देखा कि समाजवादी पार्टी ने उनको जिताया था, लेकिन पता नहीं किस कारणवश वो समाजवादी पार्टी को छोड़ दिए, विधायक थे और फिर विधायक के लिए जंग में कूद गए हैं। तो ऐसे लोगों को जनता उपेक्षा क्या करेगी? एक बार उनको जो है मत दिया और पुनः मैदान में आ गए। और ये चुनाव का जो खर्च है वो जनता की गाड़ी कमाई से होता है, उस पर जो है कि महंगाई के असर पर डाल देते हैं चुनाव। तो जो है कि दलित से लेकर के सारी जात बंधन टूट गया है, धर्म छूट गया है। स्थानीय के नाम पर और संघर्ष के नाम पर लोग सुधाकर सिंह के लिए तैयार हैं वोट करने के लिए। 5 तारीख को जो है कि ईवीएम का बक्स भर देंगे और 8 तारीख को रिजल्ट आ जाएगा।
नेताजी, आप लोग पहले जो है कि सपा के जो Dara Singh Chauhan जो बीजेपी में चले गए, आप लोग भी दम भर रहे थे उनके साथ भी और वो छोड़ के चले गए।
ये देखिए, गलती सबसे होती है। दारा सिंह भावुकता बस आए थे और कहे तो दारा सिंह को इसलिए माननीय Akhilesh yadav जी ने पार्टी में ले लिया। और सुधाकर सिंह जो इतने अच्छे नेता थे उनको जो है कि आराम बोल दिए कि आराम करिए, इस बार दारा सिंह को जितवा दीजिए। दारा सिंह का उन्होंने मदद कराया, कार्यकर्ता थे, लेकिन दारा सिंह ऐसा काम कर दिए कि उनका राजनीतिक दफन होने वाला है यहाँ से घोसी से।
अच्छा, लेकिन आप Omprakash Rajbhar जी आप लोगों के साथ दमखम से चुनाव लड़वाए थे, जितवाए थे, अब बीजेपी के साथ चले गए और फिर से दम भर रहे हैं कि इस बार हम फिर से दारा सिंह को जिता देंगे और आप लोग कह रहे हैं ऐसे।
जी। तो ओम प्रकाश जी का बात क्या करेगा कोई? आप लोग मीडिया से हैं, उनका रोज बयान बदलता रहता है। वो कहते हैं कि कभी यह कहते थे कि मैं योगी और मोदी को जो है कि इस देश से छुट्टी करा दूंगा, मोदी जी को और अमित शाह को मैं गुजरात भेज दूंगा, नहीं तो मैं वो सब नहीं कहूंगा जो वो कहते।
सब बार कहते हैं कि अपने बाप का औलाद नहीं, तो बताइए जिनके बात में कोई दम ही नहीं है, ऐसे Omprakash Rajbhar जी के समाज, जो Rajbhar समाज है, उनसे उपेक्षा क्या करेगा। वो कहते हैं कि भाजपा दलितों का और राजभरों का मतलब पिछड़ों का शोषण करती है। जब भाजपा शोषण करती थी तो आप भाजपा को छोड़ करके आ गए थे। अब क्या कारण है, कौन सा आपको बैग मिल गया कि भाजपा का फिर गुण गाने लगे? ऐसे है Omprakash Rajbhar जी।
अच्छा, लेकिन आज Akhilesh yadav आ रहे हैं, Akhilesh yadav आ रहे हैं, क्या लग रहा है?
जी,
कह रहे थे बाबा कि हम उनको सैफई भेज देंगे, घोसी में टिकने नहीं देंगे।
जिसका कोई ठिकाना नहीं है, ऐसे Omprakash Rajbhar जी देखिए क्या भेजेंगे, वो खुद ही अपना ठिकाना खोज लें। चाचा जी ने उनको जवाब दे दिया है कि Rajbhar जी आप अपना सीट सुरक्षित कर लीजिए कि कहाँ से लड़ने वाले हैं, आपको पता चल जाएगा कि आप किसे सैफई भेज रहे हैं और आप कहाँ जा रहे हैं।
क्या इस बार क्या होगा? दारा सिंह और सुधाकर टक्कर मानी जाएगी या सुधाकर जी नंबर 1 पे रहेंगे?
देखिए ये सुधाकर जी नंबर 1 है, चुनाव जीत भी रहे हैं, अंतर हम लोग बढ़ाने के लिए लगे हुए हैं। और देखिए यह चुनाव देश और प्रदेश का है, एक तरह से मान लिया जाए यह 24 का सेमीफाइनल है।
अच्छा,
इसको जो जीतेगा चुनाव वो उसका पता चल जाएगा कि उत्तर प्रदेश में सांसद में जो था चुनावी घोषणा पत्र, उसको भी देख लिया। उन्होंने कहा था कि हम हर साल 2 करोड़ लोगों को रोजगार देंगे और विदेश से काला धन लाएंगे और जो है कि तमाम 100 स्मार्ट सिटी बनाएंगे। कितनी घोषणा सब हवा हवाई निकली। 9 साल पूरे हो गए, 18 करोड़ तो लोग उसी तरह बेरोजगार है और जितनी वो न कोई वैकेंसी ला पाए न रिक्त पदों को भर पाए। तो प्रधानमंत्री से देश की लोग क्या अपेक्षा करेंगे?
80 सीटों का दावा कर रहे हैं Op rajbhar जी।
अब देखिए दावा क्या करेंगे, भाजपा में थे तो उनको 4 सीटें थी, हमारे में आए तो प्लस हो गए। अब भाजपा में गए हैं खुद अपना जो है कि अपना और अपने लड़के का सुरक्षित सीट खोजे और उनका जो है कि राजनीतिक नाश होने वाला है।
अच्छा, लग रहा है कि इस बार ओपी Rajbhar का खाता खुलेगा कि नहीं खुलेगा?
जी, दोनों लोगों का राजनीतिक करियर खत्म हो जाएगा, चाहे वो Dara Singh Chauhan हो चाहे ओपी Rajbhar हो। मैं आपकी चैनल के माध्यम से बता देना चाहता हूँ।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। अभी हम जो है कि सपा कार्यालय के सामने है, जहाँ पे सुधाकर सिंह की टीम है, लगातार चुनाव लड़ाने की कोशिश कर रही है और साइकिल से बेचारे कहाँ से आए हैं आप लोग?
मैं कुशीनगर से आया हूँ, मैं साइकिल यात्री हूँ और प्रदेश में जहाँ कहीं भी बाई इलेक्शन होते हैं, देखिए इससे पहले मैं डिम्पल भाभी जी के चुनाव में गया था, 700 किलोमीटर अपने कुशीनगर से मैनपुरी की दूरी है चलाया था और 800 किलोमीटर मैं वहाँ पांचों विधानसभा के क्षेत्रों में चलाया था।
अच्छा अच्छा
और जो है कि देखिए 2300 किलोमीटर मैं साइकिल चला करके आया था और ऐतिहासिक जीत वहाँ दर्ज हुई थी। माननीय डिम्पल यादव जी का 2,88,900 कुछ वोटों से उन्होंने चुनाव जीता था।
अच्छा, निषाद जी की बात है कि आपके लोग भी क्या इनके साथ हैं? क्योंकि संजय निषाद तो खुद बीजेपी के साथ है।
देखिए संजय निषाद को संजय निषाद बनाने का काम माननीय Akhilesh yadav जी ने ही किया।
2018 के उपचुनाव में अगर हम लोग, हमारी पार्टी उनको लड़के को सांसद नहीं बनाई होती तो आज संजय निषाद को कोई पूछने वाला नहीं था, लेकिन वो भी मलाई काटने वाले नेता हैं। आप देखते हैं विधानसभा के चुनाव में देखे थे कि उन्हें जो है कि 15 टिकट मिला था। अगर निषाद समाज के वो हितैषी होते तो कम से कम 2, 4, 5 निषादों को टिकट दिए होते या किसी भी बैकवर्ड को दिए होते।
जी जी,
सारे टिकट उन्होंने पैसे पर फॉरवर्ड को बेच दिया। तो ऐसे संजय निषाद से निषाद समाज या पिछड़ी समाज के लोग क्या उपेक्षा करेंगे?
तो भला होगा यहाँ पे।
जी, यहाँ सुधाकर सिंह जी जीतेंगे और समाजवादी पार्टी का पुनः परचम लहराएगा और घोसी की सम्मानित जनता का इस बार बहुत ही सम्मान बढ़ेगा इस देश और प्रदेश में।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ मौजूद थे Kanhaiya Nishad जी। बातचीत कैसी लगी है कमेंट करके जरूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।